नमस्कार प्यारे स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल lets discuss में। डियर स्टूडेंट, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक नया सर्कुलर निकल कर के आया है जो कि सर्कुलर नंबर 736 है, ठीक है, और ये ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई 2022 का है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट क्लास टेंथ में पास आउट हो चुके हैं, अभी अभी जिनका सीबीएसई से रिजल्ट आया है, ठीक है, वो सारे स्टूडेंट अब क्लास इलेवेंथ में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और क्लास इलेवेंथ में इस एडमिशन लेने के लिए किस सब्जेक्ट में, जैसे कितने बच्चे आर्ट्स लेना चाहते हैं, कोई कॉमर्स लेना चाहते हैं, कोई साइंस लेना चाहते हैं, तो कितना परसेंटेज की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, ये सारी बातों को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और आप किस तरीके से, से किस तरीके से आप जो है ना कम परसेंटेज भी है फिर भी आप वो सब्जेक्ट ले सकते हैं, ये सारे क्राइटेरिया मैं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Guideline for parents of the children seeking admission in government school through the online module in the class eleventh under the plan admission, यानी जो है ना आपका एडमिशन पहले फॉर्म भरे जाएंगे ऑनलाइन, उसके बाद जो है ना आपका एडमिशन होगा, ठीक है। तो चलिए हम आपको एक एक करके डिटेल में बताते हैं। जैसा कि आपको पता होगा 2021 से 22 में भी इसी तरीके से हुआ था, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई 2022 से ही स्टार्ट है। अब देखिए रजिस्ट्रेशन कितने फेज में होंगे, पहले ये आपको बता देता हूँ। देखिए जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यानी पहले फेज में फर्स्ट साइकिल में आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई से लेकर के ग्यारह बजे स्टार्ट हुआ है, ठीक है, जो कि थर्ड ऑफ अगस्त 2022 तक ये फर्स्ट साइकिल में एडमिशन चलेगा क्लास इलेवेंथ का, ठीक है। उसके बाद आप जो है ना सेकेंड साइकिल आपका चलेगा वो सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 2022 को, ठीक है, सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 2022 से लेकर के ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त 2022 तक चलेगा, ठीक है। तो display of the allotted school यानी इस अलॉटेड स्कूल यानी साइकिल वन में आपका 10 अगस्त को बताएगा, ठीक है, और एडमिशन वेरिफिकेशन आपका 12 अगस्त से लेकर के 20 अगस्त तक होगा। जबकि साइकिल टू का जो है ना स्कूल अलॉटमेंट करेगा 1 सितंबर 2022 को, और इसका एडमिशन आपका कब होगा, सेकेंड सितंबर 22 से लेकर के 9 सितंबर 22 तक चलेगा इसका एडमिशन। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया जो कब से कब तक आपका एडमिशन है। इसी दौरान आपको जो है ना क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। अब देखिए आपको मैं ये बताऊंगा रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, वो तो हम बहुत आसान है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे डायरेक्ट जा करके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। देखिए आपको साइंस लेना है अगर मैथ के साथ, यानी कहते हैं पीसीएम, फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ अगर लेना है, ठीक है, तो एग्रीगेट 55% मार्क्स चाहिए आपको टेंथ क्लास में, ठीक है। और इंग्लिश में आपके जो है ना 50% यानी 50 मार्क्स चाहिए, ठीक है। बेसिक मैथ ले रखे हो या स्टैंडर्ड मैथ ले रखे हो तो उसमें भी आपको 50 नंबर चाहिए, यानी साइंस लेना है तो साइंस में, ठीक है।
और मैथ साइंस में भी 50 नंबर चाहिए, यानी टोटल 55 परसेंटेज आपको चाहिए, जिसमें से मैथ में आपको 50 नंबर चाहिए, साइंस में 50 नंबर चाहिए, ठीक है, इंग्लिश में 50 नंबर चाहिए, हिंदी में कम भी हो तो भी चलेगा, ठीक है। साइंस विदाउट मैथ अगर आप लेना चाहते हो तो इसके लिए आपको 55 परसेंटेज जो है ना आना चाहिए टोटल, ठीक है। जैसे आपका क्लास टेंथ का सब सभी सब्जेक्ट का मिला करके 55 परसेंटेज होना चाहिए, जिसमें इंग्लिश आपका 50 परसेंटेज है, ठीक है, 50 यानी 50 नंबर होना चाहिए इसमें, विदाउट मैथ लेते हैं तो, और मैथ में आपका 40 नंबर होना चाहिए, ठीक है, और साइंस में आपका 50 नंबर होना चाहिए। ये आपका क्राइटेरिया है, अर्थात आप फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो लेना चाहते तो इसके लिए है, ठीक है, विदाउट मैथ अर्थात बायो आपको लेना पड़ेगा। तो कॉमर्स लेना चाहते तो 50 परसेंटेज आपको टोटल होना चाहिए, 45 नंबर ये इंग्लिश में होना चाहिए, ठीक है, 50 नंबर मैथ में होना चाहिए, बेसिक हो या स्टैंडर्ड, और ये 50 नंबर सोशल साइंस में होना चाहिए। क्लियर। अगर आप कॉमर्स विदाउट मैथ लेना चाहते हो तो 50 नंबर आपका जो है ना ये टोटल परसेंटेज होना चाहिए, 50 परसेंटेज, ठीक है। इंग्लिश में और हिंदी में 45 परसेंटेज चाहिए, सोशल साइंस में 45 मार्क्स चाहिए, ठीक है, यानी परसेंटेज यानी उतना नंबर चाहिए, ठीक है। ह्यूमैनिटीज़ में आपका जो है ना बहुत ही इजी है ह्यूमैनिटीज़ में लेना। ह्यूमैनिटीज़ में student must have been the declared pass at the secondary school examination by C B S E its equivalent board, यानी वो आप पास होना चाहिए, जो भी बच्चे पास है वो ह्यूमैनिटीज़ ले सकता है। For giving economic economics as a subject and a student must have the at least forty five grade, यानी जो बच्चे इकोनॉमिक्स रखना चाहते हैं उसके लिए पैंतालीस परसेंटेज टोटल होना चाहिए, ठीक है, मतलब तब जा कर के उसको ह्यूमैनिटीज़ में इकोनॉमिक्स मिलेगा। इसके बाद आप मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट अगर स्टूडेंट रखता है तो उसके लिए मैं मैथ में जो है ना पचास नंबर चाहिए, ठीक है। अगर ह्यूमैनिटीज़ वाले होते हैं, ह्यूमैनिटीज़ के साथ साथ जैसे आर्ट्स विथ मैथ रखते हैं ना, तो उसमें आपको जो है ना पचास नंबर मैथ में चाहिए, ठीक है, चाहे आप बेसिक ले रखे हो या स्टैंडर्ड ले रखे हो। तो ये आपका सारा क्राइटेरिया था डियर स्टूडेंट। अब आपको मैं जो मैं मेन पॉइंट बताता हूँ, आप कैसे टीचर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आप डियर स्टूडेंट टीचर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं अप्लीकेशन लिख करके प्रिंसिपल को, को, ठीक है। आप प्रिंसिपल को अप्लीकेशन लिखे जो सर मैं अच्छा नंबर लाऊंगा, ला करके दिखाऊंगा, हंड्रेड परसेंटेज अपने आप को पूरा जो है ना आप टीचर को सेटिस्फाइड करें, ठीक है। और बोलिए प्रिंसिपल को अप्लीकेशन लेकर के जाइए और पेरेंट्स को लेकर के जाइए और कहिए जो है ना अगर आपका इंग्लिश में पचास परसेंटेज नहीं है फिर भी लेना चाहते, साइंस में पचास परसेंटेज नहीं है फिर भी लेना चाहते, मैथ में पचास साइंसेस मैथ में पचास परसेंटेज नहीं, फिर भी लेना चाहते हैं, तो आप इस चीज़ों को याद रखें। आपको अपने पेरेंट्स को ले जाए, अप्लीकेशन लिखिए आप अब जो है ना प्रिंसिपल्स को, ठीक है, और बहुत ही पोलाइटली वे में रिक्वेस्ट कीजिए, सर मैं ला करके दिखाऊंगा, बहुत ही रिक्वेस्ट कीजिए, वो डेफिनेटली वो आपको अलाउ कर देंगे, ठीक है। तो ये था ट्रिक जो आप जो सब्जेक्ट में लेना चाहते हो उसमें एडमिशन लेने का, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया है डियर स्टूडेंट। तो चलिए अब आपको फिर मिलते हैं आपसे अगले अपडेट के साथ, ठीक है। और एज क्राइटेरिया तो सब तो पता ही है। चलिए तो चलिए फिर अब अगले अपडेट के साथ मिलते हैं। और इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए डियर स्टूडेंट, और शेयर ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। और अगर चाहते हैं क्लास इलेवेंथ के जो भी स्टूडेंट हैं हमारे साथ जुड़ करके पढ़ना, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप उसे डाउनलोड कीजिए, सॉरी डाउनलोड यानी वहाँ से लिंक से आप ज्वाइन हो लीजिए टेलीग्राम से, वहाँ पे मैं लिंक भेजता हूँ जूम एजुकेशन या फिर आपका जो है ना डियर स्टूडेंट जूम एजुकेशन हो गया, या फिर आपका जो कहें तो आप गूगल मीट से वहाँ पे मैं क्लास लेता हूँ, ठीक है। तो आप जुड़ करके चाहते पढ़ना तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहाँ पे पढ़ाई कीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा मुझे भी और आपको भी, क्योंकि हम लोग नॉलेज को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.